बड़ी breaking news है, मोहम्मद Amir ने अपनी रिटायरमेंट वापस ले ली है। मोहम्मद Amir Pakistan की तरफ से वर्ल्ड T20 2024 में आपको एक्शन में दिखेंगे। अभी अभी मोहम्मद Amir ने ऑफिशियली ट्वीट करके अनाउंस किया है कि मैं अभी भी ख्वाब देखता हूं पाकिस्तान से खेलने का। मोहम्मद Amir ने अपने ट्वीट में यह भी कहा कि कभी-कभी लाइफ में आप इस पॉइंट पे आ जाते हैं जहां आपको अपने डिसीजन चेंज करने पड़ते हैं और मुल्क की बेहतरी के लिए सोचना पड़ता है। मोहम्मद Amir ने कहा कि उनकी बड़ी अच्छी डिस्कशन हुई Pakistan Cricket बोर्ड के साथ और Pakistan Cricket बोर्ड ने Amir को बताया, Amir को यह फील कराया कि हमें आपकी जरूरत है 2024 के T20 World Cup में, आप अपनी रिटायरमेंट वापस लें और पाकिस्तान टीम में आए और खेलें। अब बहुत बड़ा यू टर्न है Pakistan Cricket टीम में, ये आपसे कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि इमाद वसीम और मोहम्मद Amir इन, इस टीम में कितने प्लेयर मौजूद हैं जिनके बारे में क्लियर नाम ले लेके इनको बातें लगाते थे। मोहम्मद Amir ने और इमाद वसीम ने वो जैसे कहते हैं ना अपनी कश्तियां जला दी थी, उनको पता था हमने नहीं खेलना पाकिस्तान से। अब उन्होंने जिस प्लेयर के मर्जी, जिस, जिसके बारे में जो बोलना था वो बोला, खुल के बोला कि फलां प्लेयर तो T20 का प्लेयर नहीं है, फलां की एवरेज का मसला है, फलां सेल्फिश प्लेयर है, फलां के स्ट्राइक रेट का मसला है, फलां का बॉलर में, फलां बॉलर में अब दम नहीं है। उन्होंने सब कुछ बोला है। अब ये सारे मिलके खेलेंगे, मिलके पाकिस्तान को वर्ल्ड कप जितवा दें तो इससे अच्छा कुछ भी नहीं है। लेकिन मोहम्मद Amir के वापस आने के बाद Amir के जितने भी फैंस हैं उन्होंने क्रिकेट दोबारा देखनी शुरू कर देनी है, क्योंकि Amir के इस ट्वीट के नीचे भी और अभी इससे पहले कोई 2-3 घंटे पहले मैंने भी वीडियो की थी कि मोहम्मद Amir के चांस हैं रिटायरमेंट वापस लेने के, क्योंकि उनकी मुलाकात हुई थी Pakistan Cricket बोर्ड की कुछ ऑफिशियल्स के साथ। तो मोहम्मद Amir अब जब वापस आते हैं ना तो बड़े फैंस हैं उनके जो क्रिकेट देखना दोबारा से शुरू करेंगे। लोगों ने मेरी उस वीडियो के नीचे भी कमेंट किए हुए थे कि हमने तो क्रिकेट देखना ही बंद कर दी थी क्योंकि फेवरेट प्लेयर है। अब इसमें ऑब्वियसली एक वो भी फैक्टर इन्वॉल्व है, एक बहुत बड़ा ग्रुप ऑफ पीपल वो भी मौजूद है जो कहता है कि Amir को कभी खेलना ही नहीं चाहिए, उन्होंने मुल्क का नाम बदनाम किया। वो सारी बातें एक साइड पे आप रखें, उस पे मेरा भी वही ओपिनियन हमेशा से रहा है, उस पे हमें कोई दो राय नहीं है। मैंने आपको वो 2-3 घंटे पहले जो वीडियो बनाई थी वो भी देखिएगा, उसमें भी एक ही बात बताई कि ये Amir को वापस लाने की नौबत क्यों आई।
पता क्यों आई? क्योंकि शाहीन डेथ ओवर्स में लगातार स्ट्रगल कर रहा है। मुझे कहते हैं कि तुम पाकिस्तान के अगेंस्ट बात करते हो। मैं दो ढाई साल से आपको कह रहा हूं, शाहीन आखिर में आके कुट खाता है। जब मैंने ये बात कहना शुरू की थी तो मैं पाकिस्तान के अगेंस्ट हूं। अब देखें वही हो रहा है। जब आप लोगों को सच बताया जाए ना तो आप लोग उसको एक्सेप्ट नहीं करते। शाहीन को आखिरी ओवर्स में कुट पड़ती है, वो एक दफा उसको मार पड़ना शुरू होती है, वो पड़ ही जाती है। और इन्होंने जमान खान को भी बार बार आखिर वाले ओवर दे के वो उसको भी फारिग कराए गए दिमागी तौर पे, वो भी आखिर में स्ट्रगल करना शुरू हो गया। हारिस राउफ की इंजरी आ गई बीच में, वसीम जूनियर को अभी तक इन्होंने उतना कॉन्फिडेंस नहीं दिया, अगर बेंच पे बिठाते हैं तो बेंच पे बिठा ही जाते हैं। Naseem Shah good to see के वो अच्छा बॉल कर रहे हैं, लेकिन नसीम के बारे में अगर एक चीज आपने नोट नहीं ना की तो मतलब मुझे हैरानगी आप पे। नसीम शाह बहुत अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं, लेकिन नसीम शाह एक अनलकी बॉलर है, इतनी अच्छी बॉलिंग करता है, इतनी अच्छी बॉलिंग करता है, नो बॉल हो जाती है, एज बच जाता है, रिव्यू उल्टा पड़ जाता है, विकेट नहीं मिलती नसीम को, लेकिन बॉलिंग बड़ी अच्छी कर रहा है। I hope कि उनकी ये जो अनलक जो उनके साथ चल रही है बैड लक, वो गुड लक में कन्वर्ट हो और वो जब अच्छी बॉलिंग करें तो उनको विकेटें भी मिलें। तो इन सब में पीएसएल में एक बॉलर बचता है जिसने शुरू में भी अच्छी बॉलिंग की, आखिर में भी अच्छी बॉलिंग की और डेथ ओवर्स में बेहतरीन बॉलिंग की, वो थे मोहम्मद Amir. पास ला के वो मतलब मैच ला देते थे अपनी टीम का। सीपीएल में भी ये बेहतरीन बॉलिंग करते रहे। तो एक चीज तो Amir को अब डिसाइड करनी है कि दिल साफ रखने हैं, क्योंकि अब आपकी और मेरी ओपिनियन मैटर नहीं करती। अब जिन लोगों के बारे में Amir ने टीवी पे बैठ के कुछ कहा है, जो कि उन लोगों को पता होगा ऑब्वियसली, तो Amir को अब दिल साफ करना है। अब उन लोगों से जाके माफी भी मांगनी है, उनको गले भी लगाना है, उनको जफ्फी भी डालनी है, because as a team आपका खेलना बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। और मोहम्मद Amir, जो कि जब भी मैंने मोहम्मद मोहम्मद Amir के ऊपर बात की है, अभी जब ये वीडियो बना रहा हूं तो रोजा खुलने में सिर्फ पांच मिनट है, <coughs> गला सूखा हुआ, <coughs> सॉरी। जब भी मोहम्मद Amir के ऊपर बात की है, एक बात हमेशा की है कि गेम से बड़ा कोई नहीं है। Amir ने अपने आप को गेम से बड़ा समझ लिया था कि जी मैंने नहीं खेलना, मैं रिटायर होता हूं। आप परफॉर्म ऐसा करें कि लोग आपके साथ आके खड़े हो जाएं। अब मिसाल के तौर पे पाकिस्तान का नंबर वन बैटर है बाबर आजम। अगर बाबर आजम का कभी मैनेजमेंट के साथ कोई फड्डा हो जाता है, बाबर जितना बड़ा परफॉर्मर है पाकिस्तान का, बाबर एक स्टैंड ले ले, पूरा पाकिस्तान उसके पीछे आके खड़ा हो जाएगा। ऐसी की तैसी कोच की, ऐसी की तैसी डायरेक्टर की। क्यों? क्योंकि वो सबसे बड़ा परफॉर्मर है। उसी तरह जब आप बॉलिंग में सबसे बड़े परफॉर्मर होंगे तो लोग आके आपको बैक करेंगे।
ये बड़ा आसान है चुप करके साइड पे हो जाना कि जी मैं रिटायर होता हूं, मैंने नहीं खेलना, और यार लोग आपको भूल जाएंगे। यहां तो हमारा कोई सगा मर जाए तो हम उसको भूल जाते हैं, दुनिया का असूल है भाई, दुनिया मूव ऑन कर जाती है। तो आपने अपना ही नुकसान किया साइड पे होके। अब अच्छी बात है आप वापस आए हैं, कंट्री को आपकी जरूरत है। अब किसी को ये पसंद हो या ना हो, मुझे पसंद हो या ना हो, आपको पसंद हो या ना हो, ये मैटर नहीं करता। मैटर ये करता है कि Amir की जगह टीम में बन रही थी। शाहीन जमान गंदी बॉलिंग कर रहे थे आखिर में, स्पेशली शाहीन बड़ी स्ट्रगल करते रहे हैं वो। हालांकि पीएसएल में थोड़ा सा पेस उनका ऊपर जाता में नजर आया है, लेकिन डेथ ओवर से वही कुट खानी, तो वो जगह फिल करनी थी Amir को और वो आए हैं और मेरा ख्याल है मेरिट पे आए हैं। सो Amir के फैंस आप इस बारे में क्या सोचते हैं? अच्छा ही सोचते होंगे, मुझे कमेंट बॉक्स में लाजमी बताएं। वीडियो पसंद आए आप शेयर कर सकते हैं, अपने दोस्तों को टैग कर सकते हैं। तो अब मैं इफ्तारी करने चलना हूं मैं। <laughs>